नमस्कार दोस्तों, NK Monitor चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। Chanakya Niti की एक और वीडियो आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं। Chanakya Niti को अच्छी तरह समझने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, आचार्य Chanakya बहुत बड़े अर्थशास्त्री और नीतिकार थे। आज भी उनकी नीतियों का पालन लोग करते हैं। Chanakya से राजा महाराजा भी शिक्षा ग्रहण किया करते थे। आपको बता दें, आज के समय में भी लोग आचार्य Chanakya की नीतियों का उपयोग अपने जीवन में करते हैं और उनकी बातें लोगों को आगे बढ़ने की सलाह देती हैं। दोस्तों, आचार्य Chanakya ने पति पत्नी और दाम्पत्य जीवन पर कई विचारों का वर्णन किया है। उन्होंने बताया है कि गृहस्थ जीवन में खुशियां तभी आएंगी जब पति और पत्नी दोनों एक दूसरे के साथ खुश रहेंगे। इसके लिए दोनों को संतुष्ट रहना बेहद ज़रूरी है। दोस्तों, पत्नी को पति की कुछ चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। अगर पति अपनी पत्नी से इस चीज़ की मांग करता है तो पत्नी को बेझिझक पूरी करनी चाहिए। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इसी एक चीज़ के बारे में ज़रा विस्तार से बताएंगे। प्रेम की चाहत को पूरा करें। दोस्तों, आचार्य Chanakya कहते हैं पति और पत्नी के बीच प्रेम का बरकरार होना बहुत ज़रूरी है। कई बार ध्यान ना देने पर रिश्तों में दरार आ जाती है। ऐसी स्थिति में पत्नी को अपने पति पर ध्यान देने की ज़रूरत है। अगर आपस में प्रेम नहीं होगा तो बार-बार लड़ाई झगड़े की स्थिति बनी रहती है। इसलिए पत्नी को हमेशा अपने पति के प्रति प्रेम जाहिर करना चाहिए, हर संभव प्रयास करना चाहिए जिससे रिश्ते में परेशानी ना आए। इसलिए पति की चाहत अगर प्रेम की हो तो उसे प्रेम से संतुष्ट करना उसकी पत्नी का कर्तव्य होता है। दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक। हम आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि भविष्य में आने वाली हमारी सभी videos को आप आसानी से देख सकें। दोस्तों, मैं मिलता हूं आपसे एक ऐसी ही इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।